अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JKBOPEE BSc nursing BSc paramedical और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज की जो एडमिशन प्रोसेस है 2023 सेशन के लिए, उसी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म कब से लगना शुरू हो जाएंगे और उसके साथ साथ आपका सिलेबस जो है वो क्या रहने वाला है, क्योंकि आपने देखा एनसीईआरटी ने का, काफ़ी सारा सिलेबस जो है वो अलेवंथ ट्वेल्थ का रैशनलाइज किया, यानी कि रिड्यूस कर दिया। तो उससे जो है वो JKBOPEE का 2023 सेशन पे क्या इंपैक्ट रहने वाला है और उसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट इसमें ये रहता है कि आपका जो है वो स्कोर कितना होना चाहिए ताकि आपका जो है वो सिलेक्शन हो जाए गवर्नमेंट कॉलेज में, कितना Safe Score आपका होना चाहिए और प्राइवेट कॉलेजेस के लिए कितना आपका Safe Score रहना चाहिए। और उसके साथ साथ आपको जो है वो फीस स्ट्रक्चर के बारे में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि अगर हम एडमिशन करने वाले हैं JKBOPE के अंडर किसी कॉलेज में तो हमारी फ़ीस जो है वो कितनी हमें वहाँ पर लग जाएगी। तो इन सारे कन्फ्यूजन्स को मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूँगा। बेसिक पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में दे दूंगा। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं बीएससी नर्सिंग, बीएससी पैरामेडिकल और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज का 2023 का एडमिशन का प्रोसीजर। तो देखिए, पहले मैं यहाँ पे अगर आपके साथ डेट्स के बारे में डिस्कस करूँ कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म कब से लगना शुरू हो जाएंगे, तो देखिए JKBOPE ने कुछ डेज पहले, कुछ डेज पहले क्या कि एक आई थिंक एक महीना पहले इन्होंने यहाँ पे कैलेंडर निकाला जिसमें उन्होंने सारी डेट्स 2023 सेशन की मेंशन की हैं। इसमें यहाँ पे अगर आप बीएससी नर्सिंग वाला कॉलम देख लोगे, इसमें यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो 29 मार्च से लगना शुरू हो जाएंगे। अब आप कहोगे कि भाई 29 मार्च से यहाँ पे मेंशन है, क्या 29 मार्च को ही यहाँ पे निकलेंगे? देखिए ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये डेट जो होती हैं ये टेंटेटिव डेट्स होती हैं, ये आगे पीछे भी जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल अगर इन्होंने यहाँ पे 29 मार्च लिखा है तो ये फिर अप्रैल 5 या 6 के आसपास आपके एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे लगना शुरू हो जाएंगे। और उसके साथ साथ यहाँ पे इन्होंने 18 अप्रैल लास्ट डेट रखी है, 18 अप्रैल नहीं रहेगी, आपको कम से कम एक महीने का टाइम यहाँ पे दिया जाएगा अपना फॉर्म फिलअप करने के लिए। उसके बाद यहाँ पे एंट्रेंस की डेट जो इन्होंने रखी है फर्स्ट और सेकंड वीक ऑफ जून, वो इसी जून के महीने में आपको जो है वो अपना एंट्रेंस यहाँ पे देना पड़ेगा। तो ये रही आपकी डेट्स। इसमें जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म लगना शुरू हो जाएगा वो आप मान के चलिए अप्रैल के पहले वीक में आपके एप्लीकेशन फॉर्म लगना शुरू हो जाएंगे। अगर जो कैंडिडेट अभी ट्वेल्थ का एग्जाम देने वाले हैं, अगर उनका रिजल्ट तब तक ना भी आया होगा तो भी कोई इशू नहीं है, वो जब मेरिट लिस्ट आती है उसके बाद भी आपका ऑप्शन होता है अपनी मार्कशीट को अपलोड करने के लिए, ऐसा कोई इशू नहीं है। रिजल्ट आने से पहले भी आपके एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो लगना शुरू हो जाएंगे। ये तो हो गया आपके डेट्स के बारे में, जिसके बारे में आप काफ़ी सारी कमेंट्स कर रहे थे, काफ़ी सारे मैसेजेस भी आ रहे थे इसके बारे में। अब देख लीजिए जो आपका सिलेबस रहने वाला है उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। देखिए एनसीईआरटी ने जो सिलेबस रेशनलाइज किया, रिड्यूस किया नीट यूजी 2023 पे, तो उसका कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ा। अब यहाँ पे बात आ जाती है आपकी JKBOPE की। देखिए JKBOPE का अभी कोई भी नहीं कह सकता इसका इंपैक्ट क्या रहने वाला है, लेकिन जब आपके एप्लीकेशन फॉर्म्स की नोटिफिकेशन आ जाती है उसके तुरंत दूसरे या तीसरे दिन बाद JKBOPE इन्फॉर्मेशन बुलेटिन अपना रिलीज कर देती है, जिसमें पूरा सिलेबस मैंशनड होता है, सारा का सारा सिलेबस मेंशनड होता है। तो जब तक ना इन्फॉर्मेशन बुलेटिन 2023 सेशन के लिए आ जाएगा, तब तक तो कोई भी नहीं कह सकता कि आपका सिलेबस यहाँ पे रिड्यूस होगा या नहीं होगा। लेकिन जहाँ तक हमें लग रहा है तो सिलेबस आपका शायद रिड्यूस नहीं होगा इस बार। इस बार आपका सिलेबस वही रहने वाला है, पुराना वाला सिलेबस जो वो एज इट इज़ वही आपका सिलेबस रहने वाला है। मतलब कि अलेवंथ और ट्वेल्थ का पूरे का पूरा सिलेबस आपका जितना नीट का सिलेबस है वही सारा सिलेबस आपको जो है वो JKBOPEE में भी यहाँ पे आपका रहने वाला है। इसलिए जो कैंडिडेट प्रिपरेशन कर रहे हैं वो बिल्कुल इन मज़ों में नहीं रहना कि हमारा Syllebus Reduced हो जाएगा, पूरी की पूरी प्रिपरेशन कर लीजिए, पूरे सिलेबस की प्रिपरेशन कर लीजिए। हाँ, इनके जब इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आ जाएगा, अगर उसमें सिलेबस जो है रैशनलाइज्ड सिलेबस जो अगर उसको इन्होंने स्किप कर दिया होगा तो वो अच्छा रहेगा, वो अच्छा अपडेट होगा, तो उस टाइम आप उसको स्किप कर भी सकते हैं, मतलब उसको फिर आगे चल के रिवाइजेस वगैरह जो भी होंगे वो नहीं करेंगे आप। लेकिन फिलहाल के लिए आप उस जो रैशनलाइज्ड सिलेबस है वो सारा सिलेबस आप प्रिपेयर कर लो, क्योंकि ये सारा सिलेबस जो मतलब रैशनलाइज होने वाला है वो अगले साल से यहाँ पे इंप्लीमेंट होने वाला है 2024 सेशन के लिए। बाकी जब इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आ जाएगा उसमें ही यहाँ पे सारा कुछ मेंशन होगा। तो फिलहाल का जो सिलेबस आपका है वो आपका अलेवंथ और ट्वेल्थ का पूरे का पूरा सिलेबस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का पूरा का पूरा अलेवंथ का भी और ट्वेल्थ की फिजिक्स, ट्वेल्थ की बायो केमिस्ट्री और ट्वेल्थ की बायोलॉजी सारी की सारी रहने वाली है। अब आपको अगर स्टडी का मटेरियल चाहिए, एम सी क्यू बुक्स और एन सी ई आर टी की बुक्स, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा एक, वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर दीजिए, आसानी से सारी पी डी एफ्स आपको मिल जाएंगे। तो चलिए अब हम लास्ट वाले पॉइंट पे बात करेंगे और जो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका Safe Score कितना रहने वाला है। देखिए, अगर आप एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि Safe Score मेरा कितना होना चाहिए, मेरा टारगेट कितना होना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट हर कैंडिडेट के लिए रहता है। देखिए, अगर आप JKBOPEE के अंडर कोई भी कोर्स करना चाहते हो तो पहले आपको अपने दिमाग में एक बात क्लियर करनी है कि मुझे कौन सा कोर्स करना है, मुझे बीएससी नर्सिंग करना है, बीएससी पैरामेडिकल करना है या बीएससी टेक्नोलॉजी करना है। ओवरऑल दो तीनों तो मिलते जुलते हैं, लेकिन बहरहाल आपको पहले ये डिसाइड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देख लेना है कि मैं कहाँ पे एडमिशन लूँगा, मैं गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लूँगा या प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लूँगा। अगर आपकी फैमिली का बैकग्राउंड अच्छा है, फाइनेंशियली अगर आप स्टेबल हैं, तो आप प्राइवेट कॉलेज में भी एडमिशन ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से हैं तो आप प्राइवेट कॉलेज को जो है वो अफोर्ड नहीं कर पाओगे, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज की फ़ी काफ़ी ज़्यादा होती है। आगे चल के मैं उसकी फ़ी भी आपको बताऊंगा। तो आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए प्रिपरेशन यहाँ पे रख लेना। आप गवर्नमेंट कॉलेज में आपको देख लेना है कि आप जम्मू के कॉलेज में जाना चाहते हो या कश्मीर के कॉलेज में जाना चाहते हो। अब अगर फॉर एग्जाम्पल आप मान रहे हो कि मुझे कश्मीर के कॉलेज में जाना है, मुझे कश्मीर के गवर्नमेंट कॉलेज में जाना है, जिसमें आपका जीएमसी श्रीनगर आता है, जीएमसी अनंतनाग आता है, सिक्किम सोरा आता है और उसके साथ जीएमसी बारामूला आता है, जीएमसी पुलवामा आता है, तो ये सारी जीएमसीज और कुछ जीएनसीज हैं, मतलब नर्सिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेजेस हैं। इनमें अगर आपको एडमिशन लेना है तो भैया अगर आपको श्रीनगर में एडमिशन लेना है जीएमसी श्रीनगर में, तो आप 80 प्लस पॉइंटर्स का यहाँ पे टारगेट रख लेना, तब जाके आपको जीएमसी श्रीनगर में एडमिशन मिलने के चांसेस हैं। और अगर आप जीएमसी बारामूला, जीएमसी अनंतनाग में एडमिशन का सोच रहे हो तो 70 प्लस पॉइंटर्स का यहाँ पे आप टार, टारगेट रख लेना, तब जाके आपको इन दो कॉलेजेस में एडमिशन मिल, मिलेगा। और अगर आप जीएमसी पुलवामा की बात करें तो 60 के प्लस आपको पॉइंटर्स होने चाहिए, तब जाके आपके थोड़े चांसेस रहते हैं यहाँ पे एडमिशन होने के। ओवरऑल अगर आप कश्मीर के अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहते हो, जैसे स्किम सोरा हो गया, तो भैया 90 पॉइंटर्स प्लस आपका टारगेट यहाँ पे होना चाहिए, तब जाके आपको जीएमसी इसमें क्या कहते हैं इसको सिक्किम सोरा में एडमिशन मिल सकता है। बाकी अगर आप तीस चालीस पॉइंटर्स पे फिर चले जाओगे, फिर वहाँ पे कहीं पे एडमिशन नहीं मिलने वाला है, क्योंकि कट ऑफ़ काफ़ी ज़्यादा होता है और कैंडिडेट्स भी काफ़ी ज़्यादा अप्लाई करते हैं। तो कश्मीर के लिए आप मिनिमम जो है वो सेवेंटी फाइव के प्लस टारगेट रख लेना, तो फिर आपको कश्मीर में चाहे जीएमसी बारह मिले, बारामूला मिले या जीएमसी अनंतनाग मिले, तो ये आपको मिल सकते हैं seventy eighty pointers, seventy five pointers के आसपास अगर आपका स्कोर रहता है। तो अगर आपके पचास चालीस के बिलो है तो फिर कश्मीर में आप गवर्नमेंट कॉलेज का सोचना भी नहीं। अगर आपके सिक्सटी के बिलो भी है तो भी आप सोचना ही नहीं कश्मीर में आपको कॉलेज मिलेगा, स्पेशली अगर आप ओपन कैटेगरी से हैं। ओपन कैटेगरी से अगर आप हैं तो कंपटीशन आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे रहने वाला है as compare to category. Specially जो एस सी एस टी वाले हैं उनकी तो मज़े हैं, उनको जो है वो कम स्कोर भी अगर होगा तो भी उनको अच्छा खासा कॉलेज मिल जाता है। तो बहरहाल उसको छोड़ दीजिए, उसके बारे में मैं यहाँ पे बात नहीं करनी, मैं आपको इन जनरल बता रहा हूँ। कश्मीर के लिए आप सेवेंटी फाइव पॉइंटर्स के प्लस टारगेट रख लेना। अगर आप कश्मीर के नॉर्मल कॉलेज जैसे G M C Srinagar, sorry G M C Baramulla और जी एम सी अनंतनाग या जी एम सी श्रीनगर चाहते हो तो एटी के प्लस रख लेना। जी एम सी बारामूला और जी एम सी अनंतनाग के लिए सेवेंटी फाइव प्लस आसपास, सेवेंटी फाइव प्लस या सेवेंटी फाइव के आसपास आप टारगेट रख लेना। बाकी सिक्किम में सौ चाहते हो तो नाइन्टी प्लस यहाँ पे आप अपना टारगेट रख लेना, तो आपका इजीली यहाँ पे हो जाएगा। ये मैं आपको टेंटेटिव बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि जो मैं आपको बता रहा हूँ वही हो जाएगा, ये मे भी आगे चल के ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, फिर जब जिस हिसाब से मेरिट लिस्ट आती है उसी हिसाब से रहता है। लेकिन फिलहाल के लिए आपके दिमाग में जो टारगेट होता है वो मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर रहा हूँ। अब देख लीजिए, अब कोई कैंडिडेट कह रहा है कि मुझे जो है वो जम्मू के गवर्नमेंट कॉलेज में जाना है। देखिए आप जम्मू में, जम्मू के गवर्नमेंट कॉलेज के लिए अगर आप जाना चाहते हो, उसमें जीएमसी जम्मू वगैरह आता है, जीएमसी उधमपुर, रियासी, राजौरी, कठुआ वगैरह आते हैं, तो वो दूर दराज के जो कॉलेज हैं उनमें कट ऑफ काफ़ी कम हो जाता है। तो जो आपके मेन टाउन्स में है जैसे जीएमसी जम्मू वगैरह है, गांधीनगर, गांगियाल वगैरह है, तो इनमें कट ऑफ आपका ज़्यादा होता है। तो इनमें यहाँ पे आप मान के चलिए सेवेंटी प्लस अगर आपका टारगेट है तो आप चांसेस हैं आपको यहाँ पे मिलने के। और इसके साथ साथ जो दूर दराज के जैसे उधमपुर, रियासी, राजौरी, और उसके बाद डोडा वगैरह हैं, तो इनमें अगर आपको सिक्सटी के आसपास भी हैं तो भी गवर्नमेंट कॉलेज आपका मिल सकता है। बाकी कैटेगरीज हैं पचास के आसपास भी हैं तो भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ओवरऑल जो आपका Safe Score रहने वाला है तो कश्मीर के लिए आप मान के चलिए सेवेंटी फाइव के प्लस आपको कॉलेज मिल सकता है, और जम्मू के लिए दूर दराज में आपको पचास साठ के आसपास भी है तो भी मिल जाएगा। लेकिन कोशिश कर लेना ज़्यादा से ज़्यादा टारगेट रखने की। जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ ये जस्ट मैं आपको एक रेंज बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि जो मैं आपको बता रहा हूँ वही होगा, जस्ट एक रेंज बता रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा सा इसमें जो वो प्रिपरेशन में थोड़ी सी हेल्पफुल हो जाएगी, ताकि आपको टारगेट एक रहेगा कितना मुझे स्कोर यहाँ पे कर लेना। बाकी ज़्यादा से ज़्यादा टारगेट करने की कोशिश कर लेना, क्योंकि हर साल यहाँ पे कट ऑफ जो है वो ज़्यादा ज़्यादा होता जा रहा है और काउंसलिंग के राउंडर्स भी कम होते जा रहे हैं, क्योंकि सीटें जो वो पहले राउंडर्स में ही फिलअप हो जाती हैं। तो ये तो हो गया आपका Safe Score के बारे में। अब लास्ट वाले पॉइंट पे हम यहाँ पे बात करेंगे कि फीस स्ट्रक्चर के बारे में। ठीक, अगर आप फॉर्म फिलअप करने वाले हैं तो ऑब्वियसली आपको फ़ी के बारे में पता होना चाहिए कि भाई अगर मैं फॉर्म फिलअप कर रहा हूँ तो फ़ी मुझे कितनी यहाँ पे लगने वाली है। तो देखिए फ़ी के बारे में अगर मैं यहाँ पे आपको बताऊँ तो फ़ी आपको गवर्नमेंट कॉलेज में जो है वो दस हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार तक यहाँ पे आपको रहने वाले हैं। अब दस से पच्चीस हज़ार के बीच में यहाँ पे वेरी करता है कि आप कौन से कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो। तो उसमें यहाँ पे जैसे अगर आप जीएमसी इसमें अनंतनाग की बात करें इसमें आपको दस हज़ार फ़ी लगेगी और बाकी सारे कई कॉलेज में आपको दस हज़ार रहने वाले, कुछ कॉलेज में आपको बीस हज़ार। तो फीस स्ट्रक्चर के बारे में मैंने डिटेल में वीडियो डाला है, दस पंद्रह मिनट का है। सारे जितने भी गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेजेस हैं, उनका फ़ीस स्ट्रक्चर मैंने उसमें डिस्कस किया है। तो आप उसको भी एक बार चेक कर सकते हैं JKBOPEE fees structure by BSc nursing by Sajad Speaks आप गूगल इस पर यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा, सारे कॉलेजेस का उसमें मैंशन है, आप एक एक करके सारा का यहाँ पे देख सकते हैं। तो ऐसे आप मान के चलिए दस से पच्चीस हज़ार के आसपास आपको गवर्नमेंट कॉलेजेस में फ़ी ईयरली रहने वाली है और प्राइवेट कॉलेजेस में आपको कहीं पे आपको सेवेंटी थाउज़ेंड लगेगी, कहीं कहीं पे आपको एट्टी थाउज़ेंड लगेगी, कहीं पे नाइन्टी थाउज़ेंड लगेगी और एस्कॉम्स की बात करें उसमें आपको एक लाख पंद्रह हज़ार ईयरली फ़ी लगेगा, जो एक मिडिल क्लास स्टूडेंट के लिए मुश्किल ही नहीं, इम्पॉसिबल होता है उतनी एक लाख पंद्रह हज़ार ईयरली फ़ी देना, ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो बहरहाल इसको हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। तो फीस स्ट्रक्चर मैंने आपको थोड़ी सी रेंज बता दी, फ़ी का क्या रहने वाला है, बाकी फीस स्ट्रक्चर के बारे में मैंने डिटेल में वीडियो डाला है, उसको भी एक बार चेक कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को यहीं पर खत्म कर लेंगे। ये था JKBOPEE Bsc nursing BSc paramedical और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज की एडमिशन के बारे में 2023 बैच का, वो मैंने आपको डिटेल में समझाने की कोशिश की। बाकी जो मैंने कट ऑफ बता दिया वो कट ऑफ नहीं है, वो एक रेंज है आपके लिए, आप उसमें कंफ्यूज मत हो जाना। तो चलिए वीडियो को यहीं पे खत्म कर लेंगे। कोई कंफ्यूजन डाउट होगा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।